वार्षिक परीक्षा 2023 के लिए कक्षा 9 की गणित का पेपर आपके सामने है और ये जो पेपर है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपके 100 नंबर का पेपर आएगा और अब तक आपने जो कुछ नहीं पढ़ा लेकिन आप जो पास होना चाहते हैं तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखना ताकि जो आपके जो पासिंग मार्क्स आप आसानी से प्राप्त कर सके। कौन कौन से ऐसे प्रश्न हैं जिनको आप आसानी से कर पाएंगे, तो ये वीडियो आप शुरू से अंत तक देखना। और मैं आपके हर पेपर जो आपके वार्षिक परीक्षा के होने वाले हैं सभी पेपर आपके अपलोड करूंगा यहाँ पे मॉडल पेपर के रूप में, और इन सभी की पीडीएफ आपको हमारे ऐप के ऊपर मिल जाएगी। ऐप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ पर डाउनलोड कर लेना और नवीं क्लास का फोल्डर में आपको सारे पेपर मिल जाएंगे। और आपका पेपर होते ही आप मुझे अपना पेपर इस नंबर पर अपना नाम और अपने ज़िले का नाम लिख के मुझे अच्छा फोटो खींचकर पीडीएफ भेज देना। तो आइए शुरू करते हैं। आपका जो नवीं का पेपर है विज्ञान गणित का, वो किस प्रकार का आने वाला है। विज्ञान का पेपर मैंने डाल दिया है, वो भी आप उसमें देख सकते हैं। सबसे पहला प्रश्न ये है कि न्यून कोण कहलाता है। तो न्यून कोण जो होता है वो 90 डिग्री से कम के मान को न्यून कोण कहते हैं। 90 से कम के मान को क्या कहते हैं? न्यून कोण कहते हैं। और 90 से अधिक के कोण को अधिक कोण कहते हैं। ये जो 180 डिग्री का कोण होता है इसको कहा जाता है सरल कोण, और सरल कोण का ही दूसरा नाम होता है ऋजु कोण, इसको ऋजु कोण भी कहा जाता है। फिर बात कर लेते हैं हम 90 डिग्री के कोण की। तो 90 डिग्री के कोण को कहा जाता है समकोण। ये लंब होता है, समकोण होता है, ठीक है, लंबवत होता है, ये एल के आकृति में बनता है। कमरे की जो दीवारें हैं वो हमेशा आपस में 90 डिग्री का कोण पे काटती हैं। तो ये आपके प्रश्न हो जाएगा, 90 से कम वाले को न्यून कोण कहा जाता है। दूसरा प्रश्न है, समान त्रिज्याओं के दो वृत्त होते हैं। हमेशा जो बराबर त्रिज्या होती है उनके वृत्त सर्वांगसम होते हैं। सभी वृत्त हमेशा समरूप होते हैं, लेकिन अगर त्रिज्या बराबर है तो वो फिर कैसे हो जाएंगे? सर्वांगसम हो जाएंगे। इसके अलावा आपको थोड़ा सा वृत्तों के बारे में देख लेना है। जैसे ये वाला एक वृत्त है, तो इसमें यहाँ तो होता है इसका केंद्र, और यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी, ओ से पी तक की जो दूरी है, इसको कहा जाता है त्रिज्या। और ये जो त्रिज्या होती है ये व्यास की आधी होती है, यानी कि एक त्रिज्या होती है, एक और त्रिज्या इधर आ जाए, क्यू आ जाए इधर मान लो, तो ये जो ओ से क्यू प्लस ओ से पी तक की जो दूरी है वो कितनी हो जाएगी? आर प्लस आर हो जाएगी। ठीक है, इसको हम टू are लिखते हैं, यानी कि दो त्रिज्या लिखते हैं। और दो त्रिज्या को हम और क्या लिख सकते हैं, इसको हम व्यास भी कहते हैं। तो व्यास जो होता है वो त्रिज्या का दो गुना होता है और त्रिज्या व्यास की आधी होती है। तो थोड़ा सा आप इसके बारे में भी समझ लेना। वीडियो को अंत तक देखना, काफ़ी फायदा मिलेगा। इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और ऐप डाउनलोड कर लेना। सारे पीडीएफ ऐप पेपर के जो पीडीएफ है वो आपको वहाँ पे ऐप के ऊपर में नवी क्लास के फोल्डर में अपलोड कर रखे, तो आप वहाँ से इसको डाउनलोड करके और आप तैयारी कर सकते हैं।
तीसरा प्रश्न है, क्षेत्रफल मापने का मात्रक क्या है? तो क्षेत्रफल मापने का जो मात्रक है वो हो जाएगा आपके क्षेत्रफल जो मापा जाता है वो किसमें मापा जाता है? मीटर स्क्वायर में मापा जाता है या फिर इसको सेंटीमीटर स्क्वायर में मापा जाता है, ठीक है। तो क्षेत्रफल या फिर जो मात्रक दे रखा है इसमें थोड़ी सी मिस्टेक है, इसको मान लेते हैं मीटर का स्क्वायर, वर्ग मीटर में मापते हैं या फिर वर्ग सेंटीमीटर में मापा जाता है। तो इसका जो उत्तर होगा आपके मीटर स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। वर्ग मीटर में ये मापा जाता है। इसको किसमें मापते हैं? क्षेत्रफल को वर्ग मीटर में मापते हैं। जबकि आयतन जो होता है, आयतन को मापा जाता है घन मीटर में या घन इकाई में, ठीक है, घन इकाई में मापा जाता है। अच्छा, आपको पता हो तो कमेंट करके बताना कि आयत का जो क्षेत्रफल है, आयत का क्षेत्रफल, उसका सूत्र क्या होता है? आयत के क्षेत्रफल का सूत्र आप कमेंट करके बताना। देखें अगला प्रश्न है, एक घन की भुजा है 9 सेंटीमीटर, 9 इसकी भुजा है, आपको इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो घन के जो पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है, घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल वो क्या होता है? वो होता है छः इंटू भुजा स्क्वायर। तो छः इंटू भुजा का मान कितना लिखेंगे? नौ लिखेंगे, तो छः इंटू नौ का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें आ जाएगा आपके छः इंटू नौ का स्क्वायर, छः इंटू नौ का स्क्वायर। अगर इसको उत्तर देखो तो छः इंटू नौ का स्क्वायर ब वाला ऑप्शन हो जाएगा, और इसको निकालना चाहे तो छः इंटू नौ में इक्यासी, तो छः कम छः और छः आठ अड़तालीस, आठ सौ चार सौ छियासी इसका उत्तर आ जाएगा। आंकड़े कितने प्रकार के होते हैं? आंकड़े दो प्रकार के होते हैं, प्राथमिक आंकड़े और द्वितीयक आंकड़े। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपके आंकड़े दो प्रकार के होते हैं। सभी पेपर अपलोड करूंगा मैं, और कर भी रखे वहाँ पे, ऐप को डाउनलोड करके आप देख लेना। और आपके जैसे ही पेपर हो जाए, सभी जिलों के पेपर अलग अलग है, तो मैं आपके सभी जिलों के पेपर भी अपलोड करूंगा। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपके जो परीक्षा में आपके काफ़ी अच्छे नंबर आ सके। छठा प्रश्न है कि एक सिक्के को एक बार उछालने पर प्रायिकता कितनी होती है? ठीक है, तो संभवतः जो प्रायिकता होती है वो एक सिक्के को एक बार उछालने पर जो परिणाम है, संभवतः परिणाम, प्रायिकता नहीं, यहाँ पे परिणाम है, संभवतः जो परिणाम है वो कितने होते हैं? वो दो होते हैं। एक सिक्के को एक बार उछालने पर दो परिणाम आ सकते हैं, या तो हेड आएगा या फिर टेल आएगा। अब हेड आने की प्रायिकता पूछे तो ये हो जाएगी एक बटा दो, और टेल आने की प्रायिकता भी एक बटा दो होती है। चित या पट आने की प्रायिकता हमेशा एक बटा दो ही आती है। सातवां प्रश्न है, बेलन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करने का सूत्र बताना है। बेलन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करने का सूत्र बताना है। तो बेलन का जो कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है वो होता है टू पाई आर कोष्टक एच प्लस आर. एक सूत्र ये होता है, या इसको यू भी लिखा जाता है two pi R H plus Two pi r h plus two pi r square, ये भी इसका सूत्र होता है और शॉर्ट में इसको इस रूप में भी लिखा जाता है। अगला प्रश्न हीरोन का सूत्र लिखना है आपको। हीरोन का सूत्र क्या होता है? हीरोन का सूत्र होता है, सबसे पहले तो इसमें हम एस लिखते हैं, तो ये होता है आपके हीरोन का सूत्र, त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर अंडर रूट एस कोष्टक एस माइनस ए, फिर एस माइनस बी, फिर एस माइनस सी। ये एस क्या है? तो एस अर्ध परिमाप होता है। क्या होता है ये? त्रिभुज का अर्ध परिमाप, जिसको सेमी पेरीमीटर कहते हैं। तो ये होता है आपके एस बराबर परिमाप का जो आधा, A plus B plus C बटा दो, ये एस होता है। एस का मान आपको इस प्रकार से निकालना होता है। अगला प्रश्न है कि रेखाखंड किसे कहते हैं? तो दो निश्चित बिंदु, दो बिंदुओं के जो दो स्थिर बिंदुओं के जो मिलाने पर जो सीधा रेखाखंड बनता है, सीधा मिलाने पर जो आकृति बनती है उसको रेखाखंड कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि एक्स स्क्वायर के गुणांक लिखना है। देखो एक्स के स्क्वायर में क्या क्या गुणांक है, या तो कोई एक्स स्क्वायर में गुणांक देख लो, ये रहा एक्स स्क्वायर, जब कोई नहीं दिखे तो यहाँ पे एक रहेगा, तो इसका तो एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या हो जाएगा इसमें, एक्स स्क्वायर का गुणांक होगा इसमें एक। यहाँ पर देखो यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे हो जाएगा आपका माइनस का एक। यहाँ पे एक्स क्यूब का पूछे तो एक्स क्यूब का एक हो जाएगा। इसी प्रकार से आपको यूँ पूछ ले कि दो एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स, इसमें एक्स स्क्वायर का बताओ तो दो गुणांक होंगे, इसमें एक्स का पूछे तो तीन होगा। अगला प्रश्न है फिर आपके और भी पेपर में आपके अपलोड करूंगा, चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना, काफ़ी आपको फायदा मिलेगा। ग्यारहवां क्वेश्चन है वर्गमूल ज्ञात करना है। उनपचास का वर्गमूल ज्ञात करो तो उनपचास का वर्गमूल ज्ञात करने के लिए गुणनखंड करेंगे। उनपचास में दो का भाग नहीं जाता है, तीन का भी नहीं जाता है, पाँच का भी नहीं जाता है, डायरेक्ट भाग किसका जाएगा, सात का जाएगा, वो सात में सात का एक बार जाएगा। तो वर्गमूल ज्ञात करने के लिए अंडर रूट लिखेंगे, अंडर रूट उनपचास बराबर अंडर रूट सात इंटू सात। इस जोड़े को बाहर निकालेंगे और इसको हम एक बार लिखेंगे, यही अपना आंसर आ जाएगा। इसी प्रकार से 121 के वर्गमूल ज्ञात करने तो आपको 121 के गुणनखंड करने पड़ेंगे। गुणनखंड करेंगे तो ये लिखेंगे एक दो एक, दो का तीन का पाँच का सात का भाग नहीं जाएगा, डायरेक्ट भाग जाएगा इसमें ग्यारह का, एक बार और एक बार ग्यारह बार ही जाएगा, फिर ग्यारह में ग्यारह का एक बार जाएगा। गुणनखंड करने के लिए लिखेंगे हम अंडर रूट एक सौ इक्कीस बराबर अंडर रूट ग्यारह इंटू ग्यारह, एक जोड़ा बनेगा ग्यारह का, उसको हम बाहर निकाल लेंगे। तो अंडर रूट एक सौ इक्कीस यानी कि एक सौ इक्कीस का वर्गमूल कितना हो जाएगा, ग्यारह, इसका उत्तर आ जाएगा। धीरे धीरे सब चीज़ें समझाएंगे आपको आसानी से। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि पूरा फायदा आपको मिल सके। ये कह रहे हैं कि इसका भाग देने पर आपको शेषफल ज्ञात करना है, कुछ नहीं करना है, इसका शेषफल हम सीधे ज्ञात करना सीखेंगे। ये जो है x माइनस ए, इसको ज़ीरो के बराबर लिखेंगे, x माइनस ए बराबर ज़ीरो, इसका भाग देना है तो पहले x का मान ज्ञात करो, x बराबर हो जाएगा a, माइनस का a इधर आए तो प्लस का a हो गया, तो x बराबर a। जहाँ जहाँ ये इस बहुपद में x है वहाँ वहाँ पे a रखना है, तो इसको हम लिखेंगे यहाँ पे एफ एक्स बराबर बहुपद क्या दे रखा है, एक्स की घात तीन प्लस तीन एक्स की घात दो प्लस छः एक्स माइनस ए। यहाँ पर हमको x बराबर ए रखना है, तो एफ ए बराबर क्या हो जाएगा, ये ए की घात तीन प्लस तीन ए की घात दो प्लस छः ए की घात कितना आ जाएगा, छः ए माइनस ए। तो इसमें से ये कम हो जाएगा, छः ए में से एक ए कम हो जाएगा तो कितना आ जाएगा, पाँच ए आ जाएगा। तो ए क्यूब प्लस तीन ए स्क्वायर प्लस छः में से एक गया तो पाँच ए, ये अपने आंसर आ जाएगा। इस प्रकार से आपको लिख लेना है, इसका जो शेषफल है वो इस प्रकार से ज्ञात कर लेना है। फिर है आपकी परिभाषा बतानी है वर्ग की। तो ऐसा चतुर्भुज जिसकी चारों भुजाएं बराबर हो, प्रत्येक कोण समकोण हो, 90 डिग्री का हो, उसको हम क्या कहते हैं, वर्ग कहते हैं। ऐसा चतुर्भुज जिसकी चारों भुजाएं बराबर हो, प्रत्येक कोण 90 डिग्री का हो और इसके दोनों विकर्ण भी बराबर हो, तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको कहा जाता है वर्ग। वर्ग की चारों भुजाएं बराबर होती हैं और आपको इसमें कितने विकर्ण होते हैं, तो इसके दो विकर्ण होते हैं और दोनों विकर्ण आपस में बराबर भी होते हैं। इसके अलावा आपको ध्यान में रखना है वर्ग का क्षेत्रफल। वर्ग का जो क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है, भुजा स्क्वायर, भुजा स्क्वायर। और परिमाप जो होता है वर्ग का परिमाप वो क्या होता है, चार इंटू भुजा। परिमाप का मतलब एक चक्कर लगाना और क्षेत्रफल का मतलब ये वर्ग कितनी जगह में बना हुआ है। अगला प्रश्न देखते हैं, लंब रेखाओं की परिभाषा देनी है। लंब रेखा का मतलब दो रेखा, ऐसी रेखा जो एक दूसरे को 90 डिग्री के कोण पे काटती हैं, प्रतिच्छेद करती हैं, आपस में 90 डिग्री के कोण पे काटेगी तो उसको हम लंब रेखा कहते हैं। नेक्स्ट है, त्रिभुज का जो अधिक, सॉरी अधिक कोण किसे कहते हैं, तो 90 डिग्री से तो अधिक, 90 से तो अधिक एवं 180 डिग्री से कम, 180 डिग्री से कम का जो कोण होता है उसको हम अधिक कोण कहते हैं। उदाहरण के लिए 90 से ज़्यादा 180 से कम 120 ले लो, 150 ले लो, ये सभी अधिक कोण के उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें आपको परिभाषा बतानी है, त्रिभुज का अर्ध परिमाप क्या होगा। तो त्रिभुज का अर्ध परिमाप क्या होता है, ये मान लो एक त्रिभुज है, ये एक त्रिभुज आपके सामने, इसको सही से बनाते वापस, ये लो एक त्रिभुज आपके सामने है ये, और ये त्रिभुज बन गया, इसमें ये ए, ये बी, ये सी। आपको स्मॉल ए बी सी कैसे लिखना है वो समझ लेना है। कैपिटल ए के जो सामने होती है भुजा वहाँ पर स्मॉल ए होता है, कैपिटल बी के सामने स्मॉल बी होता है, कैपिटल सी के सामने स्मॉल सी होता है। ये ए बी सी इस भुजाओं का माप है, ठीक है। ए बी सी छोटे छोटे जो ए बी सी दिख रहे हैं ये वाले, ये इनका माप है। आपको परिमाप ज्ञात करना है तो एक चक्कर पूरा काटेंगे तो परिमाप क्या हो जाएगा इसका, परिमाप तो पूछे तो आपके होगा A plus B plus C होगा। और अर्ध परिमाप पूछे तो अर्ध परिमाप में फिर आधा करना तो दो का भाग दे देंगे। तो ये होता है अर्ध परिमाप A plus B plus C, ठीक है, और बट्टा में कितना आएगा, दो आ जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला, और ये हीरोन के सूत्र में आपके बहुत काम आएगा, इसको अच्छी प्रकार से और समझ लेना। और आगे और वीडियो में अपलोड करूंगा तो वो भी आपके लिए काम में आएंगे। सोलहवां क्वेश्चन है, एक क्रिकेट मैच में एक महिला बल्लेबाज द्वारा खेली गई साठ गेंदों में से छः बार चौका मारती हैं, तो चौका न मारने की प्रायिकता ज्ञात करनी है। तो चौका कितनी बार मारा, छः बार। टोटल कितनी गेंदें, तीस। तो चौका कितनी बार न मारा, तो चौका न मारने तो बिना चौके की गेंद कितनी हो गई, वो हो जाएगी छत्तीस माइनस या तीस माइनस छः बराबर चौका कितनी गेंदों पे नहीं मारा है, चौबीस। कुल कितनी है, तीस। अनुकूल परिणाम हो जाएंगे इसमें चौबीस, कुल परिणाम हो जाएंगे इसमें तीस। छः के पहाड़े से करेगा छः चौक चौबीस और छः पंजे तीस, तो चार बटे पाँच इसका उत्तर आ जाएगा। एक तरीका तो ये रहा। दूसरा तरीका ये है कि चौका मारने की प्रायिकता ज्ञात करके उसको एक में से घटा लो, तो चौका मारने की प्रायिकता आएगी इसमें छः, अनुकूल परिणाम छः और कुल परिणाम है तीस, कितना आ जाएगा एक बटा पाँच। अब इसको एक में से घटाओ तो एक माइनस एक बटा पाँच है, लघुत्तम लेंगे तो पाँच आएगा और पाँच में से जाएगा एक, तो चार बटे पाँच इसका उत्तर आ जाएगा। अगला प्रश्न देखो, सत्रह नंबर क्वेश्चन है, दस विद्यार्थियों ने निम्नलिखित प्राप्तांक प्राप्त किए हैं, इनका माध्य दे रखा है बीस, एक्स का मान ज्ञात करना है। देखो ये सत्रह विद्यार्थी, सत्रह नंबर क्वेश्चन में दस विद्यार्थी का नंबर दे रखा है और माध्य दे रखा है, आपको एक्स का मान ज्ञात करना है। सेम वही सवाल करते हैं वैसे ही है, इन सभी की जोड़ करके दस का भाग देना है, माध्य हमको पहले से दे रखा है तो ध्यान में एक्स का मान निकालना है। तो ये हो जाएगा माध्य एक्स बार बराबर आंकड़ों का योग बटा आंकड़ों की संख्या। ये होता है सूत्र आंकड़ों का योग बटा आंकड़ों की संख्या, ये होता है सूत्र, ठीक है। ये होता है माध्य बराबर आंकड़ों का योग बटा आंकड़ों की संख्या। ये माध्य कितना दे रखा आपको, बीस दे रखा है। देखो यहाँ पे, यहाँ लिखेंगे हम बीस बराबर, इन सब की जोड़ करेंगे पाँच प्लस चार, यहाँ लिख लेते हैं पाँच प्लस चार plus x plus x plus चार एक्स प्लस चार, और ये एक्स प्लस चार पूरा नंबर है, प्लस पाँच प्लस तीन प्लस दो प्लस एक और प्लस ज़ीरो प्लस एक और बट्टे में आ जाएगा आपका दस। इन सब की जोड़ करेंगे तो जोड़ कर लेते हैं पाँच और चार नौ, नौ और चार तेरह, तेरह और पाँच अठारह, अठारह और तीन इक्कीस, इक्कीस और दो तेईस, तेईस चौबीस और एक पच्चीस, तो जोड़ कितनी होगी आपके पच्चीस। तो ये हो जाएगा आपका बीस बराबर एक्स और एक्स कितने हो जाएगी दो एक्स, तो ये हो जाएगा दो एक्स प्लस पच्चीस और बट्टे में आ जाएगा आपका सौ, दस, सौ नहीं दस। गुणा करेंगे बीस को दस से, तो ये हो जाएगा आपका दो सौ, बीस को दस से गुणा किया तो दो सौ बराबर क्या आएगा आपके दो एक्स प्लस पच्चीस, ठीक है। आपको ज्ञात करना है एक्स का मान, तो पच्चीस को हटा दो यहाँ से, प्लस के पच्चीस इधर आएंगे तो माइनस के पच्चीस, तो ये आ जाएगा आपके दो सौ में से पच्चीस को माइनस करेंगे कितना बचेगा एक सौ पिचहत्तर। इसको हम ऐसे लिखेंगे दो सौ माइनस पच्चीस बराबर दो एक्स, दो सौ में से पच्चीस को घटाया तो कितना बचेगा एक सौ पिचहत्तर। एक्स का मान ज्ञात करना तो दो को हटा दो, दो का भाग दे दो एक सौ पिचहत्तर में, एक्स बराबर आ जाएगा एक सौ पिचहत्तर बटे दो, दो का भाग देने में आधा हो जाएगा, सत्रह में जाएगा आठ बार, आठ दूनी सोलह, फिर पंद्रह हो जाएंगे सात बार और पॉइंट पाँच बार, सत्तासी पॉइंट पाँच अपने इसमें आ जाएगा। अगला सवाल देखो, यदि एक बेलन की त्रिज्या दे रखी है सात सेंटीमीटर और बेलन का आयतन है छह सौ सोलह सेंटीमीटर क्यूब, बेलन की ऊंचाई आपको ज्ञात करनी है। आयतन दे रखा तो सूत्र आपको आयतन का ही लगाना पड़ेगा, आर का मान दे रखा है, एच का मान आपको ज्ञात करना है। तो बेलन का आयतन का सूत्र आपको लगाना पड़ेगा, ठीक है। बेलन का आयतन लगाएंगे यहाँ पे, यहाँ लगा लेते हैं, ठीक है। बेलन का आयतन क्या होता है सूत्र बेलन के आयतन का? बेलन का आयतन होता है two pi R pi square H, ठीक है। तो बेलन का आयतन होता है आयतन बराबर pi square pi R square H, ये जो बेलन का आयतन होता है। तो फिर इसमें मान लिख लेते हैं, आयतन कितना दे रखा आपको 616 और आर का मान दे रखा आपको सात, एच बराबर ज्ञात करना, ठीक है। ये हमारा आयतन है, आयतन लिखेंगे हम 616, यहाँ लिखेंगे 616 बराबर पाई का मान कितना लिखेंगे बाईस बटा सात लिखेंगे, इंटू आर का मान दे ही रखा है सात, तो सात का स्क्वायर हो जाएगा, इंटू एच का मान हमको ज्ञात करना है। यहाँ से हम आर और इसमें एच का मान लिखने के बाद में एच का मान ज्ञात करने के लिए इस सात के स्क्वायर को और सात को काटेंगे तो ये आ जाएगा इधर, इन सभी को एक सात से ये एक साथ कट जाएगा तो यहाँ पे केवल सात ही बचेगा ये, तो बाईस इंटू सात बराबर एच हो जाएगा। तो ये हो जाएगा आपके छः सौ सोलह, ठीक है, और बट्टे में आ जाएगा आपके बाईस इंटू सात बराबर एच। अब हम बाईस के पाड़े से या फिर इसको हम ग्यारह के पाड़े से काट देंगे, ठीक है, इसको हम काट लेते हैं यहाँ पे। तो ग्यारह के पाड़े से ये कटेगा आपके दो बार और ये कटेंगे ग्यारह पंजे पचपन और ग्यारह छः छियासठ। फिर हम काटेंगे इसको सात के पाड़े से, सात एकम सात और सातों आठी छप्पन। फिर आठ बटा दो बचेगा तो दो के पाड़े से दो एक बार और आठ कटेंगे चार बार, तो एच का मान कितना आ जाएगा आपके, एच बराबर आएगा आपके चार सेंटीमीटर, ठीक है। इस प्रकार से आपको आयतन से इसका जो ऊंचाई है वो आपको ज्ञात कर लेनी है।
अगला प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न आपके कि एक समबाहु त्रिभुज की रचना करनी है। अच्छा, इससे पहले एक सौ सवाल और छूट गया, उसको कर लेते हैं। एक शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। इसकी तिर्यक ऊंचाई कितनी दे रखी है, दस सेंटीमीटर, और इसकी आधार की त्रिज्या चौदह सेंटीमीटर है। तो शंकु का आपको वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। ये तिर्यक ऊंचाई कहते हैं तिरछी लंबाई एल को, एल बराबर दस है और ये एच आर बराबर कितना है, आर बराबर है इसमें चौदह सेंटीमीटर। ठीक है, इसमें आपको शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। यहाँ सूत्र लिखेंगे, शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर एल, ये इसका सूत्र होता है। तो इसमें मान लिख लो फिर, पाई का मान बाईस बटा सात होता है, इंटू आर का मान चौदह दे रखा है, इंटू एल का मान दस दे रखा है। सात के पार से सात एक बार कटेगा, चौदह कटेंगे दो बार। ठीक है, इसको हमने सात के पार से काट दिया है यहाँ पे। ठीक है, सात के पार से ये तो कटा आपके एक बार और चौदह कट के दो बार। और कौन कट रहा है, कोई नहीं कटेगा, गुणा करके मान लिख लो। तो ये हो जाएगा आपके बाईस इंटू दो इंटू दस, बाईस दूनी कितने होते हैं चौवालीस, इंटू दस से गुणा करें तो चार सौ चालीस। ज्ञात करना है आपको इसमें आयतन क्षेत्रफल, तो क्षेत्रफल में लगेगा सेंटीमीटर स्क्वायर। आयतन होता तो हम क्यूब करते, एक क्षेत्रफल इसलिए स्क्वायर आएगा। अगला क्वेश्चन देखो, अगला जो क्वेश्चन है आपके, ये पूछा गया है कि एक समबाहु त्रिभुज की रचना करनी है जिसकी प्रत्येक भुजा कितनी है, छः सेंटीमीटर है। कुछ नहीं करना है, समबाहु त्रिभुज में तीन भुजाएं बराबर होती हैं। सबसे पहले आपको एक छः सेंटीमीटर का रेखाखंड खींचना है, उसको नाम देना है ए और बी, यहाँ लिखना है आपको छः सेंटीमीटर। फिर प्रकार को खोलना है छः सेंटीमीटर, ए के ऊपर रख के आपको ऊपर की ओर एक चाप काटना है। इसी प्रकार से बी के ऊपर रख के छः सेंटीमीटर का ऊपर की ओर चाप काटना है। इस जहाँ दोनों चाप कटे उसको सी नाम देके सी को ए से मिला लेना है, सी को ए से मिला लेना है, हम सी को यहाँ से ए से मिला लेते हैं। इसी प्रकार से सी को बी से भी मिला लेना है। ये आपके जो एक समबाहु त्रिभुज बनेगा जिसकी तीनों भुजाएं बराबर हैं। समबाहु त्रिभुज की तीनों भुजाएं बराबर होती हैं, उसके तीनों कोण भी बराबर होते हैं। एक प्रश्न का उत्तर आप कमेंट करके बताना, त्रिभुज के तीनों कोणों का जो योग है वो कितने डिग्री होता है, त्रिभुज के अंदर के तीनों कोणों का जोड़ कितना डिग्री होता है। अगला प्रश्न है, अगले प्रश्न में आपसे पूछा गया है कि चतुर्भुज के चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का प्रत्येक युग्म का योग एक सौ अस्सी डिग्री होता है, ये आपको सिद्ध करके बताना है। फिर है बाईसवां क्वेश्चन, एक चतुर्भुज के कोणों, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हर बार पूछा जाता है ये, इसको याद कर लेना आप, ठीक है। चतुर्भुज के चारों कोणों का अनुपात दे रखा है तो इसके सभी कोण ज्ञात करने हैं। चतुर्भुज के कोणों को जो अनुपात है उसको हम एक्स के रूप में मान लेंगे और चारों कोण की जो जोड़ होती है वो 360 डिग्री के बराबर आती है।
तो इसमें हम मान लेते हैं ये कोण ए बराबर, ये हो जाएगा आपके कोण ए बराबर हो जाएगा तीन एक्स, कोण बी बराबर हो जाएगा आपके पाँच एक्स, कोण सी बराबर हो जाएगा आपके नौ एक्स और कोण डी बराबर हो जाएगा आपके तेरह एक्स। चतुर्भुज के चारों कोणों की जोड़ कितनी होती है? कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी प्लस कोण डी। चारों की जो जोड़ होती है वो होती है 360 डिग्री। मान लिखो इसमें तीन एक्स प्लस पाँच एक्स प्लस नौ एक्स प्लस तेरह एक्स बराबर में है तीन सौ साठ। जोड़ कर लो, ये हो जाएंगे नौ आठ, आठ और नौ कितने, पाँच और तीन आठ, आठ और नौ सत्रह, सत्रह और तेरह, इनकी जोड़ करेंगे तो ये हो जाएगा आपके तीस। कितना हो जाएगा ये? तीस हो जाएगा, जीरो दो एक तीन, तो ये हो जाएगा आपका तीस एक्स। कितना होगा ये? तीस एक्स बराबर तीन सौ साठ। एक्स का मान ज्ञात करना है तो फिर हम क्या करेंगे, तीस का भाग देंगे। तीन सौ साठ में तीस का भाग देंगे तो ये एक्स का मान आएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा। तीन का भाग एक्स में कितनी बार, इसमें तीन का भाग छत्तीस में कितनी बार जाएगा, तो तीन का भाग छत्तीस में जाएगा आपके बारह बार। तो एक्स का मान कितना आया, बारह आया। अब कोण ए बराबर कितना है, कोण ए बराबर है तीन एक्स, यानी कि तीन इंटू बारह। एक्स का मान बारह आया इसमें, तो हम बारह से गुणा करेंगे, बारह तिया कितने होते हैं, छत्तीस। कोण बी बराबर पाँच एक्स, तो पाँच इंटू बारह, बारह पंजे कितने होते हैं, साठ होते हैं। कोण सी बराबर नौ एक्स, तो नौ इंटू एक्स का मान लिखेंगे बारह, तो पाँच इंटू एक मिनट, नौ इंटू बारह, तो बारह नौ में कितने होते हैं, एक सौ आठ। लास्ट है तेरह, तो कोण डी बराबर तेरह एक्स, यानी कि तेरह इंटू बारह, गुणा कर लो, बारह तीन छत्तीस, हासिल के तीन, बारह और तीन पंद्रह। ये हो गए आपके कोण चारों ही, और चारों ही कोणों को अगर आप जोड़ेंगे तो सबकी जो जोड़ है वो 360 डिग्री के बराबर आएगी। मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है ये, इसको अच्छी प्रकार से याद कर लेना, समझ लेना। मैं आगे भी आपके इसी प्रकार के सवाल अपलोड करूंगा, चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। दसवीं क्लास में आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा, बिना कोई ट्यूशन जाए आप पूरी गणित को मैं यहाँ पे समझ पाएंगे। इसके लिए कुछ नहीं करना है, केवल आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है ताकि आपको जो सारी चीज़ें यहाँ पे बिल्कुल फ्री मिल सकें। अगला प्रश्न देखते हैं। तेईसवां प्रश्न है कि प्रतिच्छेदी रेखा और अप्रतिच्छेदी रेखा में अंतर बताना है। तो प्रतिच्छेदी रेखा तो एक दूसरे को काटती हैं और अप्रतिच्छेदी रेखा कभी भी एक दूसरे को नहीं काटती है, ये इसमें मुख्य अंतर होता है। अगला प्रश्न है गुणनखंड ज्ञात करने। सबसे पहले गुणनखंड करना है आपको इस फर्स्ट फर्स्ट वाले के, ये आपके बारह एक्स स्क्वायर माइनस के सात एक्स प्लस एक। यहाँ पर अगर एक्स स्क्वायर के आगे केवल एक ही होता तब तो हम डायरेक्ट ही टुकड़े एक के करते, लेकिन यहाँ पे बारह है तो हम बारह को गुणा करेंगे एक से, तो ये कितना हो जाएगा बारह एकम बारह। अब आपको टुकड़े करने बारह के, बारह के टुकड़े करने के बाद में ऐसी संख्या लिखनी है जिनको जोड़े या घटाए तो सात आ जाए। तो चार तिया बारह, चार और तीन सात, तो हम चार और तीन कर लेते हैं। ये हो जाएगा आपके बारह एक्स स्क्वायर माइनस के तीन एक्स माइनस के चार एक्स और प्लस का एक। गुणनखंड करने इसमें तो मान ज्ञात करने के लिए हम इसमें से कॉमन निकालेंगे। तीन एक्स कॉमन आएगा इसमें, तो तीन एक्स कॉमन आएगा, यहाँ बचेगा चार माइनस एक। यहाँ से क्या कॉमन आएगा, एक मिनट इसको वापस चेक करते हैं, यहाँ चार एक्स आएगा, चार एक्स माइनस एक, क्योंकि एक एक्स हमने बाहर निकाल लिया है। माइनस, अब यहाँ पे चार एक्स माइनस एक, यहाँ पे चार एक्स प्लस एक। जब ऐसी स्थिति आए कि यहाँ जो संख्या आ रही है वो कोष्टक में आगे भी आनी चाहिए और वो वहाँ पहले से ही दे रखी हो, तो अगर इसका चिन्ह ही तो चेंज करना है, यहाँ पर ले लेंगे माइनस का एक, तो ये आ जाएगा आपके प्लस का चार एक्स और माइनस का एक। अब जो कोष्टक में है इसको एक बार लिखो और जो बाहर है इसको कोष्टक में बंद कर दो, तो तीन एक्स माइनस एक तो एक आ जाएगा और चार एक्स माइनस एक दूसरी संख्या हो जाएगी। इस प्रकार से आपको इसका गुणनखंड निकाल लेना है। उम्मीद करता हूँ ये समझ में आया होगा। आगे का सवाल सॉल्व करते हैं। आगे के सवाल में भी आपको गुणनखंड ही करने हैं। इसमें पूछा गया है दो एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स और प्लस में तीन। अब गुणा करना है दो को तीन से, कितना हो जाएगा दो तिया छः, छः के टुकड़े करने, जोड़े या घटाएं तो सात आ जाए, तो छः एकम छः, तो इसको हम क्या लिखेंगे, छः सात एक्स को छः प्लस एक लिखेंगे, तो ये हो जाएगा दो एक्स स्क्वायर प्लस छः एक्स प्लस एक्स प्लस तीन। क्या कॉमन आएगा इसमें से, छः एक्स कॉमन आ जाएगा इसमें, या दो एक्स ले लो, इधर भी दो एक्स है, इधर भी दो एक्स का भाग चला जाएगा। तो यहाँ से हम कॉमन लेंगे दो एक्स, तो यहाँ क्या बचेगा, एक्स प्लस तीन बचेगा। यहाँ पहले से एक्स प्लस तीन है तो हम यहाँ पे केवल एक कॉमन ले लेंगे, तो एक्स प्लस तीन आ जाएगा। अब यहाँ और यहाँ कोष्टक में एक जैसी बचेगी तो ये आपका आंसर सही है। अगला है आपके अगले स्टेप में लिखेंगे दो एक्स प्लस एक, इनको हम एक कोष्टक में बंद कर देंगे, तो दो एक्स प्लस एक और एक्स प्लस तीन, ये इसका आंसर आ जाएगा। फिर आपके अगला सवाल है जिसमें इसको सरल करना है, आसान है ये भी, कोई कठिन नहीं है। तीन प्लस अंडर रूट तीन और इसको गुणा करना है दो प्लस अंडर रूट दो से, तो इसको हम यहाँ पे कर लेते हैं तीन प्लस अंडर रूट तीन, इसको गुणा करना है दो प्लस अंडर रूट दो से। तो इसको गुणा करने के लिए एक बार तीन से दोनों को करेंगे, एक बार अंडर रूट तीन को दोनों से करेंगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे तीन कोष्टक दो प्लस अंडर रूट दो प्लस अंडर रूट तीन अंडर रूट तीन कोष्टक दो प्लस अंडर रूट दो। इस प्रकार से आपको इसका गुणा कर लेना है। इसको अंदर गुणा करेंगे तो यह आएगा दो तिया छः प्लस तीन अंडर रूट दो प्लस, इसको गुणा करेंगे तो ये अंडर रूट तीन है और ये दो बाहर आ जाएंगे तो ये आएगा आपके दो अंडर रूट तीन। ये तीन अंडर रूट दो और दो अंडर रूट तीन दोनों अलग अलग है और ये अंडर रूट तीन को अंडर रूट दो से गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा आपके प्लस अंडर रूट छः। कैसे आया? तो अंडर रूट तीन को हम गुणा करते हैं अंडर रूट दो से, तो ये एक ही अंडर रूट के नीचे आता है तीन इंटू दो बराबर अंडर रूट छः, इसका उत्तर ऐसे आता है। अब कोई संख्या इसमें जुड़ नहीं रही है, घट नहीं रही, तो ये अपना आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार से आपको दूसरा सोल्व करना है जिसमें आपको तीन प्लस अंडर रूट तीन और माइनस दे रखा आपके तीन अंडर रूट तीन, तो तीन अंडर रूट तीन यहाँ पे प्लस में एक में माइनस में, एक सूत्र लगेगी सर्वसमी का जिसको हम कहते हैं ए प्लस बी और इसको हम और क्या लिखते हैं ए माइनस बी। इसके बराबर में आता है A square minus B square. A का मान तीन है तो यहाँ पे आ जाएगा तीन का स्क्वायर माइनस बी का मान अंडर रूट तीन है तो ये अंडर रूट तीन का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर कितना होता है नौ, तीन तीन नौ माइनस अंडर रूट तीन का स्क्वायर तीन ही होता है। अंडर रूट तीन के स्क्वायर करेंगे तो स्क्वायर से अंडर रूट कट जाता है तो तीन ही बचेगा। उत्तर आ जाएगा आपके नौ में से तीन जाएंगे तो छः, तो इसका आंसर कितना आएगा आपके छः आ जाएगा। इसी प्रकार से आपको पूरी गणित सवाल सोल्व करवा देंगे। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, कुछ नहीं करना है आपको, वीडियो लगातार देखते रहना है ताकि आपके जो पूरे नंबर मिल सकें। अगला प्रश्न है, दो बच्चों वाले सौ परिवारों के चयन किया गया, आंकड़ों में लड़कों होने की प्रायिकता आपको ज्ञात करनी है। ये कुल है आपके एक हज़ार, सोनी एक हज़ार है। तो ऐसे परिवार जिसमें दो लड़कियां हैं, दो लड़कियों वाले कितने परिवार हैं? दो सौ हैं। एक लड़की वाले कितने हैं? पाँच सौ हैं। और एक भी लड़की नहीं वाले कितने? तीन सौ हैं। तो प्रायिकता ज्ञात करने के लिए कुल तो एक हज़ार नीचे आएगा और जिसकी संख्या पूछी है, मतलब जिसकी प्रायिकता पूछी है उसकी संख्या ऊपर आ जाएगी। दो लड़के होने की प्रायिकता कितनी है? दो लड़के होने की दो सौ है कुल, मतलब दो लड़के होने की कुल तो दो सौ है और टोटल जो परिवार है वो एक हज़ार है। तो अनुकूल परिणाम दो सौ बटे एक हज़ार, ये दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा। फिर हम दो का पहाड़ से दस को काटेंगे पाँच बार, उत्तर आ जाएगा आपके एक बटा पाँच। एक लड़की होने की प्रायिकता, एक लड़की होने की पाँच सौ है तो पाँच सौ बटे एक हज़ार, एक हज़ार और पाँच सौ, पाँच सौ के पहाड़े से कटे एक बटे दो बार। कोई लड़की नहीं, तीन सौ बटे एक हज़ार, दो जीरो से दो जीरो कटेगा, तीन बटा दस इसका उत्तर आ जाएगा। तो अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर आपको बारंबारता सारणी बनानी है सत्ताईसवें में और इसका बहुभुज बनाना है। सबसे पहले एक तरफ वर्ग लिखेंगे, एक तरफ आप बारंबारता लिखेंगे। वर्ग तो लिखेंगे नीचे, बारंबारता लिखेंगे वाई एक्स पे। एक्स अक्ष और वाई एक्स को इस प्रकार से डिजाइन करना है। इस प्रकार से ये एक्स वाई एक्स हो जाएगा, ये हमारा एक्स अक्ष होगा। यहाँ पर ये तो हो जाएगा आपकी बारंबारता, कितने कितने का है बारंबारता अधिकतम है इसमें सत्रह, तो हम इसमें दो दो का गैप लेके बना लेंगे, दो फिर ये चार, फिर ये छः, फिर आठ, फिर दस, फिर बारह, फिर चौदह, फिर सोलह और फिर ये अठारह। और वर्ग जो है आपके ज़ीरो से, यहाँ से ज़ीरो, ज़ीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस और चालीस से पचास। फिर आपको इसमें ये दंड आलेख बनाने, ज़ीरो से दस कितने, तीन है, तो ज़ीरो से दस वाले तीन आ जाएंगे, तो चार और दो के बीच में तीन। फिर आपको दस से बीस कितने, नौ है, तो दस से बीस आपके नौ आएंगे, आठ और दस के बीच में। इसी प्रकार से बीस से तीस सत्रह है, तो बीस से तीस सत्रह ऊपर जाएगा, सत्रह सोलह और अठारह के बीच में। फिर है आपके तीस से चालीस बारह है, तो ये बारह आपका सीधा आ जाएगा ये वाला, तो ये यहाँ से यहाँ तक बारह। चालीस से पचास नौ है, तो ये रहा चालीस से पचास नौ, आठ और दस के बीच में। तो ये इस प्रकार से आपको दंडालेख, ये ग्राफ बनाना। और वैसे ये जो है आसान है, इससे संबंधित ये वाला प्रश्न ये भी आपके आसान है। इसमें आपको पाँच पाँच का वर्ग, पाँच वर्ग अंतर वर्ग बनाने, दस दस का अंतराल लेके, यानी कि ज़ीरो से लगा के दस तक कितने हैं, फिर दस से लगा के बीस तक कितने हैं, फिर बीस से लगा के तीस तक, इस प्रकार से आपको पाँच वर्ग बनाने चालीस से लेके पचास तक वाले में। फिर एक त्रिभुज की रचना करनी, वो आप कर लेना अपने हिसाब से। लास्ट वाला क्वेश्चन देखते हैं, इसको कार्तीय तल में निरूपित करना है। कार्तीय तल में निरूपित करने के लिए आप एक ग्राफ बनाएंगे इस प्रकार से, ग्राफ बनाएंगे, एक खड़ी लाइन खींचेंगे जिसको हम एक्स अक्ष कहते हैं, सॉरी वाई अक्ष कहते हैं, और आड़ी लाइन को कहते हैं एक्स अक्ष। जहाँ दोनों बिंदु कटते हैं उसको कहते हैं मूल बिंदु। इसके निर्देशांक क्या होते हैं, जीरो कॉमा जीरो। ये तो हो जाएगा एक्स अक्ष, ये एक्स डैश है, ये वाई है और ये नीचे वाला हो जाएगा वाई डैश। अब आपको इसमें निर्देश बताने हैं, तो ये प्लस का एक, प्लस का दो, प्लस का तीन, प्लस का चार, ठीक है, ये आगे तक जाएंगे तो इसको हम थोड़ा सा यहाँ कर लेते हैं शिफ्ट, माइनस में संख्या छोटी है तो इसको हम थोड़ा सा यहाँ से हटा के इधर ले आते हैं, ये लो, यहाँ आ जाएगा आपका मूल बिंदु, ये वाई डैश है और ये वाई है।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ तक ले लो। इधर माइनस का एक, माइनस का दो, माइनस का तीन, माइनस का चार, ऊपर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, ठीक है, इस आठ तक ले लिए। इसी प्रकार से माइनस में लेंगे हम, एक दो तक ले लो, माइनस का एक, माइनस के दो। अब इनको ग्राफ में बताना है, एक्स का मान माइनस का दो और वाई का मान आठ। ये रहा एक्स का मान माइनस के दो और वाई का मान आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, सबसे ऊपर आएगा आपके ये वाला, ठीक है। इस प्रकार से आपको यहाँ पे मिलान कर लेनी, माइनस का एक और सात, तो माइनस का एक और सात आ जाएगा ये यहाँ पे। दूसरा है ज़ीरो और माइनस का एक पॉइंट दो पाँच, ज़ीरो एक्स का मान है और वाई का मान एक पॉइंट दो पाँच, यानी कि एक से थोड़ा सा ऊपर। फिर ये आपका एक और तीन, एक्स एक वाई तीन, पाँच छः सात और आठ, एक्स का मान एक वाई का मान तीन, तो ये रहा एक्स एक और वाई तीन, एक्स तीन वाई माइनस एक। तो इस प्रकार से आपके ये एक लाइन के रूप में आएगा, ठीक है, ये वाली एक लाइन के रूप में आ रही है, लेकिन आपको लाइन नहीं खींचनी है, केवल आपको इससे मिलान कर लेना है, ठीक है। इस प्रकार से आप इनमें मिलान कर लेंगे। तो ये आपका पूरा एक पेपर था। सभी पेपर मैं आपके यहाँ पे अपलोड करूँगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इन सभी की पीडीएफ आपको ऐप के ऊपर मिल जाएगी। आपके पेपर होते ही आप मुझे अपना पेपर व्हाट्सअप कर देना। व्हाट्सअप का लिंक के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। नवीं क्लास का जो whatsapp group है उसको भी ज्वाइन कर लेना। पिचहत्तर अड़सठ पैंतीस डबल जीरो उनसत्तर ये अपने WhatsApp Number है, इसके ऊपर आप मुझे फ़ोटो खींच के भेज देना। जल्दी मिलेंगे आपको अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।